नमस्कार दोस्तों, आरोग्य modern homeopathy में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy दवाइयों की सक्सेस स्टोरी में बात करने जा रहे हैं एक गंभीर और घातक बीमारी Lung Cancer के बारे में। दोस्तों, कैंसर का नाम सुनते ही सभी की धड़कनें तेज हो जाती है। आखिर ये बीमारी है ही इतनी घातक, जहां डॉक्टरों के द्वारा ये कहा जाता है कि ये बीमारी का ठीक होना नामुमकिन है, लेकिन modern homeopathy चिकित्सा पद्धति ने इसे कई बार गलत साबित किया है। जहां आपने हमारी पुरानी डॉक्यूमेंट्रीज देखी होगी जिसमें ऐसे कई पेशेंट्स थे जो कि माउथ कैंसर, ओवरियन कैंसर और ऐसे कई कैंसर से परेशान थे, लेकिन जब उन्होंने modern homeopathy दवाइयों को अपनाया तो आज वे पूर्ण रूप से स्वस्थ हैं और एक सामान्य जीवन बिता रहे हैं। तो दोस्तों, आज हम एक ऐसे ही पेशेंट विजय सक्सेरिया जी के बारे में बात करने जा रहे हैं। उन्हें Lung Cancer जैसी घातक बीमारी थी, जहां शुरुआती दौर पर उन्हें सर्दी खांसी की समस्या बनी थी, जिसके लिए उन्होंने कई डॉक्टरों से कंसल्ट किया और दवाइयां ले रहे थे, लेकिन उन्हें कहीं भी आराम नहीं मिल रहा था। फिर इसी दौरान जब उन्होंने कई टेस्ट करवाए, तब जाकर ये सामने आया कि उन्हें Lung Cancer जैसी घातक बीमारी है, जिस वजह से जया सक्सेरिया और विजय सक्सेरिया काफी ज्यादा परेशान हो गए। और इस असमंजस जैसी घड़ी में उन्हें कहीं से Dr. Arpit Chopra Jain की modern homeopathy चिकित्सा पद्धति के बारे में पता चला, जिसके चलते जया सक्सेरिया जी ने देरी न करते हुए Dr. Arpit Chopra Jain से संपर्क किया और modern homeopathy दवाइयों का ट्रीटमेंट अपने पति विजय सक्सेरिया जी को देना शुरू किया। और आप माने कि नहीं, जहां विजय सक्सेरिया जी के लंग्स में काफी ज्यादा गठाने बन गई थी, वो केवल modern homeopathy दवाइयों की मदद से डिसॉल्व हो गई, जिस वजह से वे काफी ज्यादा स्वस्थ थे और एक सामान्य और खुशहाल जीवन बिता रहे थे। लेकिन फैमिली की तरफ से प्रेशर था कि इनका कीमोथेरेपी भी करवाया जाए, जिस वजह से वे जल्द से जल्द ठीक हो पाए, और इस प्रेशर की वजह से उन्होंने कीमोथेरेपी भी स्टार्ट किया। लेकिन दोस्तों, कीमोथेरेपी के कई साइड इफेक्ट देखने को मिले, जहां डॉक्टरों ने उन्हें कहा था कि इनका लाइफ स्पैन केवल छह महीने का है, लेकिन Dr. Arpit Chopra Jain की modern homeopathy दवाइयों को अपनाने के बाद वे दो साल तक खुशहाल जीवन बिता रहे थे, लेकिन कीमोथेरेपी के साइड इफेक्ट की वजह से उनका देहांत हो गया। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं जया सक्सेरिया जी से कि किस तरह modern homeopathy दवाइयों की मदद से जो लंग्स में ट्यूमर थे वे किस तरह से डिसॉल्व हुए और वे काफी सामान्य और खुशहाल जीवन बिता पाए।
नमस्कार, मैं जयमाला से। चार साल पहले मेरे हस्बैंड को सर्दी जुकाम खांसी बहुत टाइम से चल रहा था, तो ऐसे ही हम डॉक्टर से फ़ोन पे कंसल्ट करके मेडिसिन ले रहे थे, लेकिन वो खांसी खत्म ही नहीं हो रही थी उनकी सर्दी जुकाम।
फिर मेरे जो जीआईजी डॉक्टर हैं, डॉक्टर अशोक परसरामपुरिया, उनके पास में हम गए। हमने कहा कि बोले एक बार तो उन्होंने बोला कि इनको पता नहीं उनको क्या डॉक्टर साहब को क्या लगा, तो उन्होंने बोला पहले तुम अपना चेस्ट का एक्सरे करवा के आइए। तो ठीक है, तो हम एक्सरे लेके गए उनके पास में करवा के। तो उन्होंने इमीडिएट हमको क्या कहा कि तुम तुरंत बॉम्बे के लिए निकलो या बेंगलोर के लिए निकले। फिर हमने दूसरे डॉक्टर से भी यहाँ पे कंसल्ट किया। मेरे मिस्टर के मतलब ना भांजा भी डॉक्टर है यहाँ पे, डॉक्टर धानुका, संजय धानुका, उनसे भी कंसल्ट किया हमने, उन्होंने भी दूसरे डॉक्टर्स के पास में भी भेजा। फिर फाइनली ये डिसीजन हुआ कि भाई आप बॉम्बे जाइए, बेंगलोर जाइए या हैदराबाद जाइए। तो चूंकि मेरा परिवार भी कुछ बॉम्बे में रहता है, मेरा मैका है वहाँ पे, तो ब्रदर से मैंने कंसल्ट किया तो वो बोले तुम बॉम्बे आ जाओ, अपन सब देख लेते हैं। तो बॉम्बे में हम गए, डॉक्टर वहाँ पे हिंदुजा हॉस्पिटल में डॉक्टर उदवाड़िया है जो चेस्ट स्पेशलिस्ट हैं, तो उनके असिस्टेंट जय मल्लापुरम सर जो हैं उनसे बातचीत हुई, उनको सब रिपोर्ट्स वगैरह दिखाई। उन्होंने हमको आशा कपाड़िया मैडम के पास में भेजा। फिर उन्होंने काफ़ी कुछ टेस्ट वगैरह करवाए, तो पंद्रह दिन हमारे टेस्टिंग वगैरह में निकल गए, कुछ डायग्नोस नहीं हो पा रहा था, थोड़ा डाउटफुल ही जा रहा था। फिर फाइनली ये ना डायग्नोस हुआ कि सर आपको लंग्स का कैंसर है, और बहुत ज़्यादा ही मतलब उसमें गठाने, इतनी बड़ी बड़ी गठाने थी, मल्टीपल्स थे और एक साइड में, लंग्स के एक साइड में ही। ठीक है, फिर हमने फर्स्ट कीमो वहीं पे लिया। फिर उसके बाद में हमने डॉक्टर तारण सर से यहीं पे इलाज लिया, डॉक्टर आशा कपाड़िया ने रिकमेंड किया था उनको। फिर मेरे जो ब्रदर इन लॉ है, उनकी डॉटर इन लॉ ने मेरे को कहा कि चाची आप ये डॉक्टर अर्पित सर से मिलिए, आपको काफ़ी शायद देखिए आप उनसे मिलिए, एक बार बात करिए, अगर आपको समझ में आता है तो सर की मेडिसिन एक बार चाचा जी के लिए ले लीजिए। तो ठीक है, हम गए, हमने कंसल्ट बातचीत की डॉक्टर साहब से, तो मुझे का, काफ़ी इम्प्रेसिव लगा। तो हमने मेडिसिन डॉक्टर अर्पित की हमने ना मेडिसिन स्टार्ट कर दी थी। डॉक्टर साहब की मेडिसिन से मुझे हमें बहुत ज़्यादा रिलीफ हुआ। दो साल तक इन्होंने पूरा दो साल निकाला सर। फिर अभी दो साल के पहले ये हमको छोड़कर चले गए। मैंने एंड तक इनसे झूठ ही बोलती रही कि डॉक्टर क्या बोलता है, डॉक्टर क्या बोल रहा है, बार बार में मैं यही बोलती थी, नहीं डॉक्टर ने बोला आप अच्छे से खाओ पियो आप ठीक हो जाओगे। लेकिन एंड तक मतलब हम लोग ने इनको कुछ एहसास नहीं होने दिया। लेकिन आज डॉक्टर साहब की वजह से ही है ना, एक बात तो कहना चाहूँगी कि डॉक्टर साहब की वजह से काफ़ी रिलीफ रहा इनको। कोई भी इनको देख के ये नहीं बोलता था कि ये इसको इतनी बड़ी बीमारी है, कल सूरज से देख के कोई भी नहीं बोलता था। फिर इनके जाने के बाद में मुझे दूसरे सब डॉक्टर्स ने बोला बोला हमें उम्मीद नहीं थी कि ये छः महीने से ज़्यादा निकाल पाएगा, लेकिन इन्होंने डॉक्टर साहब की वजह से कम से कम दो साल पूरे निकाले इन्होंने। और thank to doctor साहब, डॉक्टर ने मेरे कहने पर जब जब मैंने उनको कॉल किया, आखिरी मोमेंट में भी डॉक्टर साहब को मैंने कॉल किया, वो हॉस्पिटल में उन्होंने विजिट भी किया, उसके लिए उन्होंने कोई चार्जेस भी नहीं लगाए मेरे से।
मतलब बहुत हम्बल, बहुत बहुत ही अच्छे मतलब वो व्यक्ति हैं वो। लेकिन मेरी किस्मत, अब किस्मत क्या से तो किसी से नहीं लड़ा जा सकता ना सर, लेकिन ठीक है, आज छह महीने पहले जाते कम से कम दो साल उन्होंने मेरा साथ दिया, अदरवाइज तो मेरा इलाज अच्छा चल रहा था। मैं तो अभी कल कल फिर मैं सर से मिलने के लिए गई थी, क्योंकि मेरी डॉटर का कुछ प्रॉब्लम था, तो उसके लिए मुझे बॉम्बे मेडिसिन भेजनी थी, तो मैं सर से लेकर आई हूँ। सर पे मुझे आज इतना ट्रस्ट है तो इसीलिए तो मैं वापस से गई हूँ। और मैंने इवन जब कीमोथेरेपी के लिए हॉस्पिटल जाती थी तभी भी वहाँ पे कितने पेशेंट्स जो होते थे मैं उनको एडवाइस करती थी, उनको वो एड्रेस देती थी सर से बात करने, उनका फ़ोन नंबर देती थी सर से मिलने के लिए, आप सिर्फ जाके बात करिए। तो बहुत से लोग गए, उनको फ़ायदा भी हुआ, ऐसा नहीं है। तो मैं तो चाहती हूँ कि लोगों को फ़ायदा पहुँचे सर की मेडिसिन से। मैं बहुत ज़्यादा इमोशनल हूँ, मेरे से बात नहीं हो पाती, तो, तो दूसरे लोगों को भी फ़ायदा मिले इस चीज़ का। वक्त के पहले अगर वो लोग ना, ना अगर संभल जाए ना तो बहुत अच्छी बात है, सर के पास में चले जाए वक्त रहते तो उनकी बीमारी ठीक हो सकती है। सर है ही ऐसे, कोई भी उनके लिए गलत बोलेगा ही नहीं। Okay, thank you, thank you.
तो दोस्तों, ये थी विजय सक्सेना जी की वाइफ, जिन्होंने बताया कि modern homeopathy दवाइयों की मदद से कैसे लंग्स में जो ट्यूमर थे वे किस तरह से डिसॉल्व हो पाए, जिसके लिए वे Dr. Arpit Chopra Jain का धन्यवाद व्यक्त करती हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy चिकित्सा पद्धति के आविष्कारक Dr. Arpit Chopra Jain से कि किस तरह modern homeopathy दवाइयां Lung Cancer जैसी गंभीर बीमारी पर अपना असर दिखाती हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Arpit Chopra Jain, MD homeopathy and director of Aarogya super speciality modern homeopathy clinic Indore and working as critical and surgical disease specialist as a modern homeopath. दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं एक कैंसर के टाइप लंग्स कैंसर, जिसमें हम बात करेंगे adenocarcinoma से ग्रसित एक ऐसे ही पेशेंट जो कि इंदौर मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं, मिस्टर विजय जी सक्सेरिया, जिनके बारे में उनकी वाइफ मिसेस जया सक्सेरिया जी ने अपने शब्दों में बताया कि किस तरीके से Lung Cancer के कारण उन्हें एक तरीके से जो स्टेज जो बढ़ चुकी थी और ये बता दिया गया था कि इनके लिए अब शायद तीन से छह महीने से ज्यादा का जीवन नहीं बचा है। तो निश्चित रूप से दोस्तों, अगर कोई ऐसी बात अगर किसी पेशेंट को पता चले या फिर उनके परिवार वालों को पता चले तो निश्चित रूप से उनके लिए फिजिकली तो वो परेशान रहते ही हैं, मेंटली वो काफी टूट चुके होते हैं और कहीं ना कहीं इस बात का असर उनके सोशल एक्टिविटी में, उनके कार्य करने की स्थिति है या एक तरीके से पारिवारिक जीवन है, उसमें भी पड़ने लग जाता है। दोस्तों, हम इस कहानी के माध्यम से कुछ अलग तरीके से बात करना चाह रहे हैं। हम बात करेंगे उस पेशेंट की जिसने आखिरी के जो दो साल हैं हमारी दवाइयों के माध्यम से पूरी तरीके से बिना किसी कीमोथेरेपी के अच्छे से निकाला। और सबसे अच्छी बात यह है कि जितने भी उनकी Lung Cancer की गठानें थी जो कि मेटास्टेटिक लेवल पे पहुंच चुकी थी और एक तरीके से काफी बड़ी बड़ी दो से ढाई सेंटीमीटर की जो गठानें थी जो कि लंग्स में काफी सारे नंबर में थी, उससे हमने बिना किसी ऑपरेशन के, चूंकि लंग का ऑपरेशन करना इतना आसान नहीं होता इसलिए ज्यादातर ऐसे पेशेंट्स को कीमोथेरेपी के बारे में बताया जाता है, पर मिसेस जया सक्सेरिया जी ने जब यह सुन लिया था कि तीन से छह महीने से ज्यादा चाहे कीमो देने के बावजूद भी कोई जब ज्यादा रिस्पॉन्स आने की उम्मीद नहीं है, तो उन्होंने यह डिसाइड किया कि कुछ ऐसा किया जाए जो मिस्टर विजय सक्सेरिया जी को हम बिना साइड इफेक्ट के, बिना किसी तकलीफ के हम उन्हें ट्रीटमेंट दें। और दोस्तों, ये प्रयास था उनका अकेले उन्होंने डिसीजन लिया, क्योंकि उनके परिवार में काफी दबाव था कीमोथेरेपी देने के लिए, लेकिन उन्होंने उसको दरकिनार करते हुए modern homeopathy super speciality concept treatment का फायदा लिया। और दोस्तों ये चमत्कार था modern homeopathy super speciality concept treatment का कि केवल कुछ महीनों के ट्रीटमेंट से जो उनकी Lung Cancer की बड़ी बड़ी गठानें थी वो पूरी तरीके से डिसॉल्व भी हो गई और साथ में उन्होंने जो नेचुरल लाइफ का जो उनका जो सपना था उसे दो साल तक पूरी तरीके से मेंटेन करके बिना किसी कीमोथेरेपी के अच्छे से अपना पारिवारिक जीवन भी जी रहे थे और समाज में अपनी मुख्य भूमिका के साथ जुड़ भी चुके थे। दोस्तों इस कहानी में मैं एक बात और बताना चाहूंगा कि जब दो साल से मिस्टर विजय सक्सेरिया जी ने बहुत अच्छा जीवन निकाल लिया, उसके बाद उनके परिवार के कुछ दबाव के कारण मिसेस जया सक्सेरिया जी के ऊपर यह दबाव था कि जब इतना अच्छा चल रहा है तो क्यों ना हम कीमोथेरेपी के ऑप्शंस को भी यूज कर लें। और निश्चित रूप से दोस्तों ये हम लोग भी कई बार पेशेंट को बोलते हैं कि अगर आपको कीमोथेरेपी के ऑप्शन को जाना है तो हमें कोई तकलीफ नहीं, पर इस बात को हमेशा समझने की जरूरत होती है कि क्या कीमोथेरेपी हमारी बॉडी को एक्सेप्ट हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो निश्चित रूप से दोस्तों अगर आपको ऐसा लगता है कि कीमोथेरेपी देने से हमारी बॉडी इसको एक्सेप्ट नहीं कर पा रही है और उसके साइड इफेक्ट के कारण अगर हमारी तकलीफ बढ़ रही है, तो हम इस वीडियो के माध्यम से मैसेज देना चाहते हैं कि आप बिना कीमोथेरेपी, बिना सर्जरी, बिना रेडियोथेरेपी, बिना इम्यूनोथेरेपी, आप ये चारों काम सीधा सीधा modern homeopathy super speciality concept के ट्रीटमेंट के माध्यम से आप करके निश्चित रूप से ऐसे साइड इफेक्ट और निश्चित रूप से काफी सारे जो आपके कॉम्प्लिकेशन है उसको आप नेचुरल तरीके से बचा सकते हैं। और चूंकि होम्योपैथी का जो कंसेप्ट हमने जो modern homeopathy का एक नया रिसर्च करके, मॉडर्नाइजेशन करके, सुपर स्पेशलाइजेशन करके, एग्रेसिव थेरेपी जो हमने इन्वेंट की है वो कैंसर के लिए किसी चमत्कार या वरदान से कम साबित नहीं हो रही है। और निश्चित रूप से ऐसे काफी सारे पेशेंट्स की इन सभी थेरेपियों को बचाकर एक नया जीवन देकर उन्हें फिर से समाज की मुख्य भूमिका में खड़ा कर चुके हैं। दोस्तों यही विश्वास हमने मिसेस जया सक्सेरिया जी को भी अपनी ओर से दिया था, लेकिन कहीं ना कहीं पारिवारिक दबाव के कारण उन्होंने एक ऑप्शन मन में सोचा कि हम कीमोथेरेपी के ऑप्शंस को भी साथ में लेते हैं। लेकिन दोस्तों इतना अच्छा चलने के बाद नीति को कुछ और मंजूर था, जहां मिस्टर विजय सक्सेरिया जी की कीमोथेरेपी चालू हुई। ये उनके लिए एक दुर्भाग्य भरा कदम निकला, क्योंकि उसके बाद कीमोथेरेपी के साइड इफेक्ट्स के कारण वो हॉस्पिटल में इतने कमजोर हो गए कि वहां से वापस बाहर नहीं आ पाए। और हमारी जो मेहनत थी, जो हम कर रहे थे दो साल से, जो हमने उनको बहुत अच्छा खड़ा कर रखा था, कहीं ना कहीं हमें भी बहुत ज्यादा तकलीफ हुई कि हम आगे जाकर हम कीमोथेरेपी के बाद फिर से अपना ट्रीटमेंट देकर उन्हें रिकवर करने की कोशिश करने जा रहे थे, उसमें हम अपनी कोशिशों को पूरा नहीं कर पाए। और निश्चित रूप से उस कीमोथेरेपी के साइड इफेक्ट के कारण एक तरीके से उनका बॉडी रिस्पॉन्स है वो नहीं मेंटेन कर पाए और उसका जो साइड इफेक्ट है वो पूरी तरीके से नहीं झेल पाए। और नीति के आगे जिस तरीके से काफी सारी चीजें मजबूर हो जाती है, मेडिकल साइंस की अपनी एक खुद की मजबूरी है, तो निश्चित रूप से ये एक विडंबना थी जो कि इस केस में घटित हुई। तो हम कह सकते हैं दोस्तों कई बार हमारे अच्छे प्रयास करने के बावजूद भी हो सकता है कि किसी कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी, सर्जरी के कॉम्प्लिकेशन के कारण भी पेशेंट अपनी जान गंवा देता है। तो निश्चित रूप से दोस्तों हम इस वीडियो के माध्यम से मैसेज देना चाहते हैं, अगर आपको किसी भी ऑप्शन में ऐसा लगे कि कीमो, रेडियो, सर्जरी और इम्यूनोथेरेपी के कारण अगर पेशेंट के बॉडी रिस्पॉन्स को कमजोर होने की स्थिति लग रही है तो आप modern homeopathy का फायदा लेवें और ऐसे पेशेंट्स के लिए नेचुरल तरीके से आप कैंसर का ट्रीटमेंट देकर उनकी जान भी बचाएं। और कहीं ना कहीं स्टेज वन से स्टेज फोर के जो पेशेंट्स हमने जो modern homeopathy से ट्रीट किए हैं उनका जो एग्जाम्पल सेट हुआ है कहीं ना कहीं ऐसे लोगों के लिए किसी प्रेरणा से कम साबित नहीं हो रहा है। तो दोस्तों ये कहानी थी मिस्टर विजय सक्सेरिया जी की, जिन्होंने modern homeopathy से काफी अच्छा फायदा लेकर दो साल तक अपने जीवन में एक तरीके से अपना चमत्कारिक रूप से जो मेंटेनेंस लिया था। निश्चित रूप से ये किसी प्रेरणा से कम नहीं था। लेकिन दोस्तों अब हम बात करेंगे ऐसे पेशेंट्स के बारे में जिन्होंने स्टेज फोर तक के कैंसर पर भी विजय प्राप्त करके आज modern homeopathy के फायदे में निश्चित रूप से पूरी तरीके से सक्सेस स्टोरी के रूप में सामने आ रहे हैं। हम बात करेंगे ऐसे ही कुछ पेशेंट के बारे में जिन्होंने modern homeopathy का फायदा लिया और आज कैंसर को हराकर अपना स्वस्थ एवं सफल जीवन जी रहे हैं। जैसे कि हम बात करेंगे मिस्टर मोहम्मद, जिन्होंने modern homeopathy super special concept treatment का माध्यम से जो रिकरेंस के बावजूद भी जो ट्रीटमेंट लिया, उसके कारण जो उनका सीए मार्कर जो सीए 19.9 122 के आसपास पहुंच चुका था, वो सात महीने के ट्रीटमेंट के बाद पूरी तरीके से कंट्रोल होकर 19 करीब 18.9 के स्तर पर आकर पूरी तरीके से कंट्रोल हुआ और निश्चित रूप से और आज के डेट में मिस्टर मोहम्मद जो कि इंदौर मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं, बिना किसी री सर्जरी के, बिना किसी कीमोथेरेपी के अपना स्वस्थ जीवन जी पा रहे हैं। मिसेस अश्विनी जटाले जो कि मलकापुर महाराष्ट्र की रहने वाली हैं और जिनके रीनल सेल कार्सिनोमा जो कि मेटास्टेटिक होकर काफी 80 परसेंट तक जो काफी बढ़ चुका था, केवल modern homeopathy के दो से ढाई महीने के ट्रीटमेंट के बदौलत उन्होंने अपने जो लास्ट स्टेज के मेटास्टेटिक कैंसर जो कि बिल्कुल लाइलाज हो चुका था, उस पर जब 50 से 70 परसेंट विजय प्राप्त की, उसका फायदा ये मिला कि उन्होंने आगे का जो ट्रीटमेंट कंटिन्यू किया, उसके बदौलत आज मिसेस अश्विनी जटाले जी बिना किसी साइड इफेक्ट का, बिना किसी परहेज का, बिना किसी सर्जरी, बिना किसी इम्यूनोथेरेपी, बिना किसी कीमोथेरेपी, बिना किसी रेडियोथेरेपी के भी केवल modern homeopathy super special concept treatment के फायदे से अपना स्वस्थ जीवन जी पा रही हैं। मिस आसिया अंसारी जो कि दुनिया की सबसे ज्यादा aggressive cancer, brain cancer, GBM cancer से पीड़ित थी, जिन्होंने दो बार ऑपरेट कराया, उसके बावजूद भी तीसरी बार उन्हें साढ़े पांच सेंटीमीटर और ढाई सेंटीमीटर और ढाई सेंटीमीटर की टोटल तीन गठानें जीबीएम की वापस प्रोड्यूस हुई। और जब सभी जगह से डॉक्टर्स ने मना कर दिया कि अब आपके लिए हम ऑपरेट भी नहीं कर सकते, बार बार क्रेनियोटॉमी नहीं किया जा सकता और जीबीएम कैंसर का स्टेज फोर का कोई विकल्प नहीं है, कोई इलाज नहीं है, तो निश्चित रूप से दोस्तों उस समय आसिया अंसारी के पास जब कोई विकल्प नहीं था, ऐसे समय में modern homeopathy super special concept treatment का जो उन्होंने फायदा लिया, उसका यह फल मिला कि केवल दो महीने के ट्रीटमेंट से उन्होंने अपनी दो बड़ी गठानें ढाई ढाई सेंटीमीटर की पूरी तरीके से डिसॉल्व की, जो साढ़े पांच सेंटीमीटर की गठान है उसे सवा सेंटीमीटर पर लाकर मेंटेन किया और जो एक साल का पूरा ट्रीटमेंट उन्होंने लिया उसके बदौलत जो साढ़े पांच सेंटीमीटर की जो थोड़ी बहुत भी गठान जो बची हुई थी वो पूरी तरीके से डिसॉल्व होकर आज आसिया अंसारी पूरी दुनिया में जीबीएम कैंसर की स्टेज फोर से जो ग्रसित पेशेंट में से अगर कोई एक पेशेंट भी कोई रिकवर होकर दुनिया के सामने अपनी प्रेरणा दे पा रहा है तो उसमें उनका नाम modern homeopathy के चमत्कार के रूप में हमेशा याद रखा जाएगा, माना जाएगा और समझा जाएगा। मिसेस गायत्री देवी जिन्होंने Lung Cancer के लिए केवल एक महीने के modern homeopathy के ट्रीटमेंट से अपना रिकवरी करके अपना स्वस्थ जीवन प्राप्त किया। हम बात करेंगे तीरथ राज यादव जो कि प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, जिन्होंने बकल म्यूकोसा माउथ कैंसर के लिए modern homeopathy का एक महीना से दो महीने का ट्रीटमेंट लेकर अपनी रिकवरी की और आज भी वो अपना स्वस्थ जीवन जी पा रहे हैं बिना किसी सर्जरी, बिना किसी कीमोथेरेपी के। हम बात कर सकते हैं मिस्टर ओम प्रकाश जी बनवत जिन्होंने इसोफेगल कैंसर के लिए modern homeopathy का ट्रीटमेंट लेकर अपनी कीमोथेरेपी बचाई और मेटास्टेटिस होने से बचा लिया और आज भी वो अपना स्वस्थ जीवन अच्छे से जी पा रहे हैं। हम बात करेंगे मिसेस मुन्नी बाई की जिन्होंने इक्यासी साल की उम्र में modern homeopathy super speciality concept treatment का फायदा लेकर अपने पेरी एम्पुलरी कार्सिनोमा जो कि गाल ब्लैडर के आसपास का कैंसर माना जा सकता है, अपनी ढाई सेंटीमीटर की घटना को पूरी तरीके से डिसॉल्व किया और बिना कीमोथेरेपी अपना स्वस्थ जीवन प्राप्त किया। हम बात करेंगे रिट्रोपेरिटोनियल कार्सिनोमा से ग्रसित मिसेस फातिमा भी जो कि सागर मध्य प्रदेश की रहने वाली है, जिन्होंने छह सेंटीमीटर की गठान केवल modern homeopathy के ट्रीटमेंट से पूरी तरीके से डिसॉल्व किया और कीमोथेरेपी से अपने आप को बचाया। हम बात करेंगे लीवर कैंसर से ग्रसित मिस्टर शिव कुमार जी, जिन्होंने लीवर कैंसर के लिए modern homeopathy का ट्रीटमेंट लेकर अपने बढ़े हुए कैंसर मार्कर को कंट्रोल किया और लीवर ट्रांसप्लांट से मुक्ति पाई। इसी तरीके से मिस्टर चंद्रभान सिंह परियार, जिन्होंने हिपेटोसेल्युलर कार्सिनोमा के लिए modern homeopathy का ट्रीटमेंट लेकर अपने मेटास्टेसिस वाली जो स्थिति है उससे अपने आप को रिकवर किया और आज भी वो बिना किसी सर्जरी, बिना किसी कीमोथेरेपी अपना स्वस्थ जीवन अच्छे से जी पा रहे हैं। हम बात करेंगे इसी तरीके से दोस्तों रेक्टल कैंसर से ग्रसित मिस्टर परसराम जी गौड़, जिन्होंने modern homeopathy super special concept treatment का फायदा लेकर अपनी सर्जरी और कीमोथेरेपी से बचाकर बिना किसी साइड इफेक्ट का उपचार लेकर पूरी तरीके से अपने आप को स्वस्थ किया और आज भी वो अच्छा जीवन जी पा रहे हैं। हम बात करेंगे इसी तरीके से एब्डोमिनल लिम्फेडेनोपैथी से जो कैंसर बन सकता था, लिम्फोमा कैंसर, नीना सुनसरे, और जिन्होंने केवल अश्विनी जटाले जी का रिव्यू देखकर ही हमसे कांटेक्ट किया था। और दोस्तों ये चमत्कार था कि केवल दो महीने के modern homeopathy के ट्रीटमेंट से जो छह सेंटीमीटर की गठानें थी, जो कि मल्टीपल अवस्था में लिम्फ नोड जो बढ़ चुके थे, लिम्फोमा का स्वरूप लेने जा रहे थे, निश्चित रूप से उन्होंने उसको पूरी तरीके से डिसॉल्व किया और आज भी वो बिना किसी कीमोथेरेपी, बिना किसी सर्जरी के अपना स्वस्थ जीवन जी पा रहे हैं और स्वस्थ होकर दुनिया को बता भी पा रहे हैं। इसी तरीके से दोस्तों कुछ अन्य कैंसर के बारे में हम बात करेंगे। स्पाइनल सेल कार्सिनोमा, जिसके लिए पूजा लश्करी ने जो कह दिया गया था कि पांच साल से ज्यादा का इस कैंसर का प्रोग्नोसिस अच्छा नहीं माना जाता, ऐसी अवस्था में भी modern homeopathy super special concept treatment के माध्यम से सातवें साल में प्रवेश करके modern homeopathy से इस कैंसर के ऊपर विजय प्राप्त करके आज उन्होंने अपना स्वस्थ जीवन प्राप्त किया। हम बात कर सकते हैं एक और रेयर कैंसर, एमाइलोडेसिस कैंसर, जिसमें मिसेस मंजू जवर जी ने एक तरीके से जो एंटी प्रो लेवल जो दो हज़ार आठ सौ तिरानवे तक पहुंच चुका था, 2893, जो कि एक तरीके से काफी क्रिटिकल स्टेज था, और इस अवस्था में जब उनके लिए सभी उम्मीदें खत्म हो गई थी, केवल modern homeopathy super special concept treatment के माध्यम से उन्होंने एंटी प्रो लेवल को तेरह तक, थर्टीन तक लाकर पूरी तरीके से कंट्रोल किया और आज भी मिसेस मंजू झंवर सात साल बाद भी अपना स्वस्थ जीवन अच्छे से जी पा रही है, केवल modern homeopathy सुपर स्पेशलिटी के चमत्कार और वरदान रूपी ट्रीटमेंट की बदौलत। दोस्तों इसी तरीके से हम बात कर सकते हैं स्पाइनल सेल माइलोमा से ग्रसित मिस्टर केसी सैनी, जिन्होंने दो बार ऑपरेट कराने के बाद जब तीसरी बार उन्हें रिकरेंस हुआ कैंसर की अवस्था में, तब केवल modern homeopathy super speciality concept treatment के माध्यम से उन्होंने स्पाइनल सेल कार्सिनोमा पर रिकवरी करके काफी अच्छा समय उन्होंने modern homeopathy से प्राप्त करके अपना स्वस्थ जीवन निभा लिया। दोस्तों हम बात कर सकते हैं इसी तरीके से कुछ अन्य प्रकार के कैंसर में, जिसमें हम फीमेल रिलेटेड अगर प्रॉब्लम की बात करें तो हम बात करेंगे एंडोमेट्रियल कार्सिनोमा से ग्रसित मिसेस निर्मला जैन, जिन्होंने modern homeopathy super speciality concept treatment का फायदा लेकर अपनी कीमोथेरेपी से अपने आप को बचा लिया और बहुत सारे आने वाले साइड इफेक्ट से भी अपने आप को बचा लिया। दोस्तों हम बात कर सकते हैं मिसेस जमीला भी, जिन्होंने सर्वाइकल कैंसर की शुरुआती अवस्था में ही modern homeopathy super speciality concept treatment का फायदा लेकर उन्होंने अपनी सर्जरी भी बचा ली और बिना किसी कीमोथेरेपी के उन्होंने अपनी रिपोर्ट्स भी नॉर्मल अवस्था में प्राप्त की और आज भी केवल चार महीने के modern homeopathy के ट्रीटमेंट के बदौलत वो आज भी दिल्ली में रहकर अपना स्वस्थ जीवन जी पा रही हैं। ओवेरियन कैंसर से ग्रसित मिसेस निशा जैन, जिन्होंने नौ सेंटीमीटर के गठान को केवल modern homeopathy के ट्रीटमेंट से पूरी तरीके से डिसॉल्व किया और साथ में उनके जो बड़ी भी कैंसर मार्कर की रिपोर्ट है उसे पूरी तरीके से कंट्रोल भी किया। दोस्तों हम बात कर सकते हैं मिसेस कांता बापना, जिन्होंने ब्रेस्ट कैंसर के लिए modern homeopathy का ट्रीटमेंट लेकर अपनी कीमोथेरेपी की प्रॉब्लम को पूरी तरीके से बचाया।
इसी तरीके से मिसेस चंद्रशीला सोलंकी, जिन्होंने ब्रेस्ट कैंसर के लिए modern homeopathy का ट्रीटमेंट लेकर अपना स्वस्थ जीवन प्राप्त किया और आज भी ये दोनों पेशेंट पिछले दो से चार साल से अपना स्वस्थ जीवन केवल modern homeopathy ट्रीटमेंट के मेंटेनेंस थेरेपी की बदौलत अच्छे से जी पा रहे हैं और बिना किसी अन्य दवाइयों के सपोर्ट के अच्छे से रह भी पा रहे हैं। दोस्तों, अब हम बात करेंगे पुरुषों में पाए जाने वाले प्रोस्टेट कैंसर के बारे में। मिस्टर नर्मदा प्रसाद जी गौड़, जिनका पीएसए लेवल 100 के ऊपर पहुंच चुका था और उनका जो प्रोस्टेट 95 ग्राम तक पहुंच चुका था, ऐसी अवस्था में modern homeopathy super special concept treatment के केवल दो महीने के ट्रीटमेंट से उन्होंने बढ़ा हुआ पीएसए लेवल केवल एक के नीचे 0.261 तक लाकर मेंटेन किया और अपना जो प्रोस्टेट बढ़ा हुआ था उसे 25 ग्राम तक लाकर पूरी तरीके से कंट्रोल किया। और आज भी मिस्टर नर्मदा प्रसाद जी गौड़ बिना सर्जरी, बिना कीमोथेरेपी, बिना किसी अन्य दवाइयों के सपोर्ट के अपना स्वस्थ जीवन जी पा रहे हैं और modern homeopathy के फायदे में प्रोस्टेट कैंसर पर विजय प्राप्त करके दो महीने में जो उन्होंने 100 पीएसए से जो एक के अंदर लाकर अपनी रिपोर्ट बताई, इससे निश्चित रूप से लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत बन पा रहे हैं। इसी तरीके से दोस्तों, प्रोस्टेट कैंसर में कुछ अन्य पेशेंट मिस्टर अनिल उदयपुर राजस्थान के रहने वाले हैं, जिन्होंने 20 पीएसए का लेवल केवल 10 दिन के modern homeopathy के ट्रीटमेंट से दो के नीचे लाकर कंट्रोल किया। इसी तरीके से मिस्टर वासुदेव रहेजा, जिन्होंने चौंतीस ग्राम के प्रोस्टेट को केवल modern homeopathy के ट्रीटमेंट से सत्रह ग्राम पर लाकर और अपना बढ़ा हुआ पीएसए लेवल जो कि छह के ऊपर पहुंच चुका था उसे कंट्रोल करके अपना पूरी तरीके से नॉर्मल लेवल प्राप्त किया। मिस्टर कुशल जैन, जिन्होंने पंचानवे ग्राम का प्रोस्टेट केवल modern homeopathy के ट्रीटमेंट से कंट्रोल करके पैंतीस ग्राम से पचास ग्राम तक लाकर मेंटेन किया और साथ में जो उनका बढ़ा हुआ पीएसए लेवल जो काफी ऊंचा जा चुका था उसे केवल modern homeopathy के ट्रीटमेंट से पूरी तरीके से नॉर्मल भी किया। बेबी अद्विका पाठक, जो कि केवल तीन साल की बच्ची, जिसे खुद भी नहीं मालूम था कि उसे ब्लड कैंसर जैसी गंभीर पीड़ा से गुजरना पड़ रहा था, लेकिन दोस्तों ये चमत्कार था modern homeopathy super special concept treatment का कि केवल छह महीने के ट्रीटमेंट से उन्होंने अपनी जो ए एल एल कैंसर की बीमारी पर पूरी तरीके से विजय प्राप्त की और अपनी रिपोर्ट्स को नॉर्मल प्राप्त करके अब बिना किसी रिकरेंस के वो उज्जैन मध्य प्रदेश में रहकर अपना स्वस्थ जीवन जी पा रही। मिस्टर कुलदीप शर्मा, जो कि हॉस्पिटल में एडमिट थे, काफी सारा पैसा उनके इलाज में लग चुका था और उनका प्लेटलेट लेवल पूरी तरीके से गिरकर सत्रह हजार से सत्ताईस हजार के आसपास पहुंच चुका था और काफी सारा ट्रीटमेंट होने के बावजूद भी रिकवर नहीं हो पा रहा था। ऐसी अवस्था में केवल modern homeopathy super special concept का ट्रीटमेंट उन्होंने हॉस्पिटल में रहकर हमसे चालू करवाया और यह चमत्कार था कि केवल सात दिन के ट्रीटमेंट से उनका जो प्लेटलेट लेवल है बढ़कर दो लाख ग्यारह हजार के आसपास पहुंच गया और केवल पंद्रह दिन के ट्रीटमेंट से चार लाख चालीस हजार के ऊपर आकर पूरी तरीके से कंट्रोल हुआ और आज भी मिस्टर कुलदीप शर्मा जी पूरी तरीके से अपना स्वस्थ जीवन जी पा रहे हैं। इस तरीके से हम बात कर सकते हैं कि modern homeopathy super special concept treatment आज के डेट में किसी भी प्रकार के टाइप ऑफ कैंसर, किसी भी स्टेज ऑफ कैंसर, चाहे स्टेज वन से स्टेज फोर का कोई भी टाइप हो, निश्चित रूप से किसी भी अवस्था में आपके लिए अगर प्रारंभिक ट्रीटमेंट के रूप में अगर आप उपयोग लेते हैं तो निश्चित रूप से हमारा विश्वास है कि हम आपके लिए एग्रेसिव थेरेपी देकर आपकी कैंसर की अवस्था पर अटैक कर पाते हैं। अगर किसी कारण से आपको हमारे ट्रीटमेंट के बारे में नहीं पता चलता और आप अपनी बीमारी के एडवांस स्टेज में पहुंच चुके हैं तो भी आपको घबराने की जरूरत नहीं है। आप अपने सेकेंडरी ट्रीटमेंट के रूप में ही सही, अंतिम अवस्था में ही सही, अंतिम विकल्प के रूप में ही सही, modern homeopathy super special concept treatment का फायदा लेने की जरूर कोशिश करें। हमें उम्मीद है कि हमारा जो एग्रेसिव थेरेपी ऑफ जो ट्रीटमेंट है, जो तरीका है, उससे हम आखिरी स्टेज के कैंसर पर भी जिस तरीके से काफ़ी सारे लोगों को रिकवरी देकर आज स्वस्थ जीवन पर लौटा चुके हैं, हम उम्मीद करते हैं कि ऐसी खुशी और मुस्कान आपके भी चेहरों पर लाकर हम देने की पूरी कोशिश करेंगे। और दोस्तों, modern homeopathy चूंकि एक सुपर स्पेशल कंसेप्ट ट्रीटमेंट है, बिना साइड इफेक्ट का, बिना परहेज का, नेचुरल, फास्ट, परमानेंट और एक तरीके से कॉस्ट इफेक्टिव ट्रीटमेंट है। निश्चित रूप से तीन हज़ार से ज़्यादा पेशेंट जो हमारे माध्यम से ठीक होकर आप हमारे यूट्यूब पर चैनल पर जाकर उनके बारे में नाम और नंबर के साथ उनके प्री एंड पोस्ट रिपोर्ट के आधार पर, उनके द्वारा बोले गए डॉक्यूमेंट्री के आधार पर, उनके द्वारा लिखे हुए शब्दों के आधार पर, हमारे जो बनाए गए कोलाज हैं जो कि उन पेशेंट के बारे में बता सकते हैं, हमारे वेबसाइट पर जाकर निश्चित रूप से उन सभी पेशेंट के बारे में सूचना प्राप्त कर सकते हैं, इवन डॉक्टर्स भी वेरीफाई कर सकते हैं। तो चाहे वो स्टेज वन के, स्टेज फोर के कैंसर के पेशेंट हो, चाहे वो अन्य बीमारियों से ग्रसित किडनी फेलियर के स्टेज वन से स्टेज फाइव के किडनी फेलियर के पेशेंट हो, जिन्हें डायलिसिस या ट्रांसप्लांट के लिए बोल दिया जाता है और जिन्हें बचाने के लिए हम modern homeopathy के ट्रीटमेंट से देकर काफ़ी लोगों को रिकवर कर चुके हैं। ऐसे काफ़ी सारे पेशेंट जिनके अट्ठारह क्रेटिन तक की वैल्यू हमने modern homeopathy के ट्रीटमेंट से कंट्रोल किया और उनकी डायलिसिस बचाई और ट्रांसप्लांट बचाया। साथ में ऐसी कई सर्जिकल प्रॉब्लम जिसमें सर्जरी एकमात्र उपाय बताया जाता है या फिर यह कह दिया जाता है कि सर्जरी कराने के बावजूद भी इस बात की कोई श्योरिटी नहीं कि ये प्रॉब्लम वापस नहीं हो सकती, ऐसे काफ़ी सारे पेशेंट को हमने चमत्कारिक रूप से modern homeopathy से फायदा देकर उनकी निश्चित रूप से होने वाली सर्जरी से उन्हें बचाया। इसी तरीके से काफ़ी ऐसे अन्य ऑटोइम्यून बीमारियां जिसमें मेडिकल साइंस एक तरीके से कह देता है कि ये बीमारी लाइलाज है और जिंदगी भर आपको स्टेरॉइड या पेन किलर खाना पड़ेगा, ऐसी कई बीमारियों में modern homeopathy चमत्कारिक रूप से साबित हो रहा है, जिसमें आप स्टेरॉइड और पेन किलर की डिपेंडेंसी या इम्यूनोसप्रेसिव जो लेने की डिपेंडेंसी है उससे अपने आप को बचाकर अपना स्वस्थ जीवन पा सकते हैं। इसी तरीके से कई लाइफ स्टाइल प्रॉब्लम जैसे ब्लड प्रेशर, मिर्गी, माइग्रेन, कोलेस्ट्रॉल, थायराइड, इस तरीके की प्रॉब्लम जिसमें जीवन भर दवाई लेने की प्रतिकूलता बताई जाती है, हमारा विश्वास है प्रारंभिक लेवल पर अगर आप modern homeopathy का अगर उपयोग लेते हैं तो निश्चित रूप से आपकी बीमारी के मेटाबॉलिज्म से करेक्ट करके आप बहुत जल्दी रिकवर करके जीवन भर दवाई लेने की प्रतिकूलता से बच सकते हैं। और निश्चित रूप से अगर आप आगे बढ़ जाते हैं तो भी आप modern homeopathy का फायदा लेकर अपनी इन दवाइयों को step by step taper down करके कंट्रोल कर सकते हैं। दोस्तों, इसी तरीके के कुछ अन्य पेशेंट जो कि इवन हॉस्पिटल कैटेगरी में इवन कोमा तक पहुंच चुके हैं, अगर ऐसी स्थिति में जब ये कह दिया जाए कि इनके लिए दूसरा जीवन लगभग असंभव है, ऐसी स्थिति में भी हॉस्पिटल में ही सही आप modern homeopathy super special concept treatment का जो हमारा फायदा है, आप ऐसे काफी सारे पेशेंट को जो देख सकते हैं जिन्होंने कोमा में भी उनके परिजनों ने उनके लिए जो हमसे ट्रीटमेंट लेकर उन्हें जो ट्रीटमेंट दिलाया, उसके माध्यम से आज भी वो अपना दूसरा जीवन प्राप्त करके समाज में अपना स्वस्थ जीवन जी पा रहे हैं और मुख्य धारा में जुड़कर कहीं ना कहीं अपने बारे में बता पा रहे हैं और modern homeopathy के फायदे से किसी तरीके से चमत्कारिक लाभ लेकर कहीं ना कहीं साबित भी हो रहे हैं। तो दोस्तों, अंत में यही कहना चाहूंगा कि आप इनमें से किसी भी तीन हज़ार पेशेंट के डेटा में से अगर तीन सौ बीमारियों में से किसी भी बीमारी के लिए अगर आपको लगता है कि किसी की पेशेंट की जान बचाई जा सकती है, किसी की सर्जरी बचाई जा सकती है, किसी के लिए पूरी मदद की जा सकती है, तो आप modern homeopathy का फायदा जरूर लेवें। खुद भी स्वस्थ रहने के लिए modern homeopathy का फायदा लेवें, दूसरों को स्वस्थ रहने के लिए modern homeopathy का फायदा लेने के लिए प्रेरित करें। अगर आपको लगता है कि इंदौर स्थित Aarogya super speciality modern homeopathy clinic, जो कि मेरी क्लिनिक का नाम है, आकर हमसे फेस टू फेस कंसल्टेशन ले सकते हैं, तो निश्चित रूप से इंदौर आकर हमसे प्रत्यक्ष मुलाकात करके अपनी समस्याओं का समाधान लेवे।
अगर किसी कारण से आप हमारे पास आने की स्थिति में नहीं है, आपकी जितनी डिटेल्स रिपोर्ट्स हमें व्हाट्सएप या ईमेल के माध्यम से प्रेषित करते हुए हम लोग आपके द्वारा बताए गए डिटेल्स और रिपोर्ट्स को वेरीफाई करके आपके लिए ऑनलाइन कंसल्टेशन के माध्यम से, कुरियर के माध्यम से आपको दवाई भेजकर घर बैठे भी जटिल से जटिल, कठिन से कठिन और दुर्गम से दुर्गम बीमारियों पर विजय प्राप्त करने के लिए एक कदम modern homeopathy से देखकर आपकी पूरी मदद कर पाएंगे। और निश्चित रूप से जिस तरीके से आपने सुना कि मिस्टर विजय सक्सेरिया जी एवं अन्य कई प्रकार के पेशेंट्स ने निश्चित रूप से modern homeopathy का फायदा लेकर कैंसर पर काफी चमत्कारिक रूप से परिणाम हासिल किए। हम उम्मीद करते हैं कि किसी भी बीमारी के आखिरी स्थिति तक भी आप उम्मीद का दामन ना छोड़ें। और दोस्तों, हमारा भी मानना है पेशेंट हमसे किसी भी स्थिति में कांटेक्ट करें, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि हमारे प्रयासों में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। हम लोग किसी भी केस में आखिरी घंटे तक हम मेहनत करते हैं और एक डॉक्टर के प्रयासों में अगर कमी रह जाती है तो निश्चित रूप से इसका खामियाजा पेशेंट्स को भुगतना पड़ता है, ऐसा हमारा भी मानना है। इसलिए हमारी पूरी कोशिश रहती है कि हम लोग आखिरी लेवल तक हम आपके लिए मेहनत करते हैं और निश्चित रूप से चाहे किसी भी स्थिति में वो केस हमारे पास आता है, हम बिना हारे उस पर पूरी तरीके से मेहनत करके उस पेशेंट के बॉडी रिस्पॉन्स को वापस मेंटेन करके, जिस तरीके से आपने देखा तीन हजार से ज्यादा पेशेंट आज हमारे माध्यम से स्वस्थ एवं खुशहाल जीवन जी रहे हैं। हम उम्मीद करते हैं ऐसी खुशियां और मुस्कान हम आपके भी चेहरे पर ला सकें। इसी उम्मीद के साथ दोस्तों कि आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, हमेशा मुस्कुराते रहें। मैं doctor Arpit Chopra Jain, Aarogya super speciality modern homeopathy clinic Indore. Thank you, नमस्कार।
तो दोस्तों, ये थे सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy चिकित्सा पद्धति के आविष्कारक Dr. Arpit Chopra Jain, जिन्होंने बताया कि केवल विजय सक्सेरिया ही नहीं बल्कि ऐसे अन्य कई पेशेंट्स थे जो कि कैंसर से रिलेटेड ऐसी अन्य कई गंभीर बीमारियों से परेशान थे, लेकिन जब उन्होंने modern homeopathy दवाइयों को अपनाया तो आज वे पूर्ण रूप से स्वस्थ हैं और एक खुशहाल जीवन बिता रहे हैं। दोस्तों, केवल कैंसर ही नहीं बल्कि किडनी और ऑटो इम्यून से रिलेटेड ऐसी अन्य कई गंभीर बीमारियों को जड़ से खत्म किया जा सकता है, वो भी बिना किसी परहेज या साइड इफेक्ट के। तो दोस्तों, अगर आप भी इस प्रकार की गंभीर या सामान्य बीमारी से परेशान हैं तो आप भी सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy चिकित्सा पद्धति पर अपना विश्वास दिखाएं। और अगर आपको लगता है कि ये वीडियो किसी के लिए मददगार साबित हो सकता है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। स्वस्थ रहने के लिए देखते रहिए Arogya modern homeopathy. Take care.